स्टार्ट है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका engineers wallah पे और एक बार फिर हम बात करेंगे आपके फेवरेट टॉपिक current affairs की आपके आने वाले SSC JE एग्जामिनेशन के लिए। एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए, ऑडियो विजुअल सब क्लियर है। Very good evening, a very warm welcome to all of you, welcome to the session. दोस्तों आप सब कैसे हैं? I hope आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए, बिना टाइम वेस्ट किए हम जल्दी से सेशन को स्टार्ट करेंगे। I know आपका टाइम बहुत प्रीशियस है इस समय। तो जैसा कि दोस्तों आप सबको पता ही होगा कि लास्ट यस्टरडे हमने इस सीरीज़ को स्टार्ट किया है। टोटल सेवन डेज की सीरीज़ है जिसमें हम current affairs के बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हैं and this is going to be the last revision for current affairs for your upcoming SSC JE examination. और डेली हम कोशिश करेंगे एक घंटे मैक्सिमम जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हैं उसको करेंगे। आज सेकंड क्लास है, तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। एक सेकेंड, हाँ जी चलिए। तो सबसे पहले देख लेते हैं आज के टारगेट्स क्या हैं, आज हम क्या अचीव करने वाले हैं। तो सेम चीज जो हमने कल अचीव करी थी, हम मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे फॉर current affairs. पहला क्वेश्चन आपके सामने है तीस सेकंड के लिए। Which state or union territory recently approved the policy on promotion of foreign investment in the industrial sector? किस राज्य या यूनियन टेरिटरी ने रिसेंटली इंडस्ट्रियल पॉलिसी के प्रमोशन के लिए, फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए इंडस्ट्रियल सेक्टर में रिसेंटली अप्रूव अप्रूवल दिया है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में अपना आंसर दीजिए, ऑटोमेटिकली आपका जो आंसर है उसको रजिस्टर कर लिया जाएगा। The correct answer is Jammu and Kashmir. Jammu से कश्मीर से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है और इसीलिए आपके एग्जाम में इससे इस तरीके के क्वेश्चंस आने की संभावना बहुत ज़्यादा है, चाहे नॉर्थ ईस्ट हो चाहे जम्मू एंड कश्मीर हो, जो भी एरिया किसी न किसी वजह से न्यूज़ में बना हुआ है, डिस्टर्ब्ड है या इसमें और कुछ हिस्टोरिकल रीजंस हैं, तो वो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसका सही आंसर है C, that is Jammu and Kashmir. अच्छा, किसी का भी आंसर रिफ्लेक्ट नहीं किया, आई थिंक पता नहीं पोल काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। चलिए एक बार फिर करके देखते हैं। Administrative council under the chairmanship of lieutenant governor Manoj Sinha, Jammu and Kashmir के जो एलजी हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर है, उनका नाम है Manoj Sinha, approve the policy and promotion of foreign campus investment in the industrial sector in Jammu and Kashmir. ठीक है, चलिए नेक्स्ट, किस इंस्टीट्यूशन ने रिसेंटली किसान मोबाइल एप्लीकेशन रिसेंटली स्टार्ट किया है? किसान, किसान मोबाइल एप्लीकेशन, देखो एक तो फार्मर से रिलेटेड है, दूसरा एजुकेशन से रिलेटेड है, तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। किस इंस्टीट्यूट ने रिसेंटली किसान मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? इसका सही आंसर है B I I T Roorkee. B I I T Roorkee, I I T Roorkee is the correct answer. देखते हैं इस बार पोल ले रहा है कि नहीं ले रहा है। ले रहा है, 57% लोगों ने सही आंसर दिया है। IIT Roorkee organized the Regional Farmers Awareness Program under the Gramin Krishi, Gramin Krishi Mausam Seva, Gramin Krishi Mausam Seva project. It also launched a mobile app named Kisan to avail the Agromet Advisory Services of Indian Meteorological Department. तो बेसिकली किसानों को, अ, वेदर से रिलेटेड जानकारी अपडेट कराने के लिए मौसम की सही जानकारी उनको सही समय पर मिल जाए जिससे उनकी फसल को नुकसान ना हो, इसमें ये ऐप बहुत मदद करने वाला है। Next question, which global rating firm raises GDP growth forecast for India to 5.5% in 2023? किस ग्लोबल रेटिंग एजेंसी ने रिसेंटली इंडिया की 2023 की जो ग्रोथ है उसको 5.5% पर रिफ्लेक्ट किया है? What is the correct answer for this question? जल्दी से कमेंट सेक्शन में अपना आंसर दीजिए। Radhe Radhe, good evening, welcome to the session दोस्तों। The correct answer is C, Moody's. Moody's एक प्राइवेट, अ, रेटिंग एजेंसी है जो देशों की, काफ़ी सारे लोगों ने गलत बताया, जो काफ़ी सारे देशों की एक रैंकिंग तैयार करती है उनकी ग्रोथ के हिसाब से, और इसका उनके इन्वेस्टमेंट पे, इकोनॉमी पे बहुत खासा अच्छा खासा असर पड़ता है। ये अमेरिकन क्रेडिट, अ, रेटिंग एजेंसीज हैं। Global rating firm Moody's Investor Services on 28 Feb raised India's growth projection. India का जो ग्रोथ प्रोजेक्शन है वो 5.5% 2023 में रिफ्लेक्ट किया है।
जो बढ़ा हुआ है from the earlier projection of 4.8% in November 2022। 2022 नवंबर में इसने जो प्रोजेक्शन 4.8 किया था अब उससे बढ़ाकर 5.5% कर दिया है 2023 के लिए। और 2024 में ये जो प्रोजेक्शन है ये है 6.5%, 2024 में 6.5% है। तो डिपेंड करता है कि वो आपसे कौन सा डेटा पूछ रहा है, उसी हिसाब से आपको आंसर करना पड़ेगा। 2023 में 5.5 है, 2024 में 6.5 है और 2022 में कितना था? 4.8%, 4.8%। तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए। India's growth rate in 2023 is the highest. अब देखो ये इंपॉर्टेंट बात है, इसके ऊपर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी आ सकता है कि जी ट्वेंटी कंट्रीज में जितने भी देश हैं उसमें इंडिया की जो ग्रोथ रेट है वो सबसे ज्यादा है, हाईएस्ट है अकॉर्डिंग टू मूडीज प्रोजेक्शन। ये जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है इसके हिसाब से India is the fastest growing economy in the G twenty, और जी ट्वेंटी क्या वर्ल्ड में भी कहा जा सकता है। और चाइना के जस्ट, सॉरी इंडिया के जस्ट बाद सेकंड नंबर पे चाइना है जो 5% की ग्रोथ रेट लेकर 2023 में ग्रो करेगा। इंडोनेशिया 4.8% पर है। ठीक है, तो इंडिया, चाइना, इंडोनेशिया याद रखिएगा। पोल आंसर नहीं ले रहा है अक्षय, मैं कोशिश करता हूँ, देखता हूँ क्यों नहीं आंसर ले रहा है। अगर नहीं करता है तो हम ऐसे ही करेंगे, टाइम हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इस समय। चलिए next question, 30 second. What was the theme of World Wildlife Day 2023? World Wildlife Day 2023 इसकी थीम क्या थी, ये आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है। What is the theme for World Wildlife Day for 2023? 2023 के लिए वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे की थीम क्या थी? The correct answer is B, that is partnership with the wild, partnership for wildlife conservation, partnership for wildlife conservation. इसका सही आंसर है बी। सबने गलत आंसर दिया, <coughs> चलिए कोई बात नहीं। किस दिन मनाया जाता है? Third of March. Third March को वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाता है। ये वही दिन है जिस दिन साइट्स यानी कि convention on international trade in endangered species of wild flora and fauna, जिस दिन साइट्स को 1973 में 1973 में इस्टेब्लिश किया गया था, ठीक उसी दिन वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाता है, that is third of March. याद रखिएगा, वो अलग से भी आपसे डे भी पूछ सकता है किस दिन मनाया जाता है। Next question, recently world's first bamboo crash barrier has been installed on which highway? हाल ही में किस राजमार्ग पर विश्व का पहला बांस का बैरिकेडिंग या क्रैश बैरियर स्थापित किया गया है?
यस एवरीबॉडी, किस राज्य में विश्व का पहला बांस का बना हुआ क्रैश बैरियर इंस्टॉल किया गया है रिसेंटली? विश्व का पहला। ठीक है अक्षय, ठीक है, टेंशन मत लो, क्वेश्चन पर फोकस करो। So what is the correct answer? The correct answer is A, Maharashtra. Maharashtra में रिसेंटली एक बांस का बना हुआ क्रैश बैरियर पहली बार इंस्टॉल किया गया और ये विश्व का पहला ऐसा क्रैश बैरियर है। सबने गलत आंसर दिया, चलिए कोई बात नहीं। Union Minister Nitin Gadkari on fourth of March said 200 metre long, ये 200 मीटर लंबा है, बांस का बना हुआ क्रैश बैरियर है जिसको चंद्रपुर और यवतमाल, चंद्रपुर और यवतमाल डिस्ट्रिक्ट जो महाराष्ट्र में है उनको कनेक्ट करते हुए हाईवे पे लगाया गया है। ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। चंद्रपुर और यवतमाल, ये वो आपसे पूछ सकता है। Which is termed as the world's first such exercise. World का ये पहला ऐसा क्रैश बैरियर है जो बांस का बनाया गया है। अगर भाई अगर पोल में कुछ दिक्कत आ भी रही है तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप क्वेश्चन आंसर पे फोकस करो। पोल नहीं लेते हैं, पोल में कुछ दिक्कत आ रही है, पोल लें कि ना लें, एक बार हाँ या ना, यस और नो बोल दो कमेंट सेक्शन में। हम टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, हमारे पास टाइम बहुत कम है, हमारे पास मतलब आप लोगों के पास। अगर पोल में कुछ गड़बड़ आ रही है या तो एक दो क्वेश्चन और करके देखते हैं। अगर पोल से कंफ्यूजन हो रहा है, दिक्कत आ रही है, तो हम पोल को छोड़ देते हैं। Let us focus on questions only, ठीक है। चलिए next question, the first G twenty disaster risk reduction working group meeting under India's G twenty presidency has begun in which city? देखो जी ट्वेंटी की बहुत सारी मीटिंग इंडिया में हुई है और वो अलग-अलग सिटीज में हुई हैं और वो कोई भी एक आपसे पूछ सकता है। हमने पिछले आ, कल की क्लास में भी लगभग दो मीटिंग की बात करी थी, ठीक है। तो अकॉर्डिंगली आपको याद रखना है, गड़बड़ मत कर देना, पता चला गलत आंसर करके चले आओगे, निगेटिव मार्किंग हो जाएगी। The correct answer is Gandhinagar. The correct answer is Gandhinagar. Gandhinagar में disaster risk reduction working group की मीटिंग हुई है और ये आप याद रखिएगा। The first G twenty disaster risk reduction working meeting, ये पहली मीटिंग है डिजास्टर रिस्क रिडक्शन की, ठीक है। डिजास्टर मतलब आपदा, जैसे बाढ़ का आ जाना, सूखे का आ जाना, ज्वालामुखी का फट जाना, भूकंप का आ जाना, समथिंग विच इज अनफोर्सिन, जो हम पहले से देख नहीं सकते, हम पहले से प्लान नहीं कर सकते, दैट इज कॉल्ड डिजास्टर, ठीक है। G twenty presidency began at Gandhinagar, Gujarat. Principal Secretary to the Prime Minister Doctor P K Mishra and Minister of State for Communication Devu Singh Chauhan inaugurated the meeting. बहरहाल ये इंपॉर्टेंट नहीं है, नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन गांधीनगर गुजरात में डिजास्टर की पहली मीटिंग हुई है जी ट्वेंटी की, ये इंपॉर्टेंट है, वो आपसे पूछ सकता है।
Changi Airport has been voted the world's first airport at the Skytrax World Airport Award. Changi Airport is located in which country? Changi Airport को वर्ल्ड का बेस्ट एयरपोर्ट कहा गया है अमेनिटीज के हिसाब से। ये किस देश में स्थित है चंगी एयरपोर्ट? इसका सही आंसर है D Singapore. Singapore, Singapore is the सही right answer. Singapore Changi Airport has been voted the world best airport at the Skytrax World Airport Award. ये अवार्ड का नाम भी याद रखना, कई बार ये भी पूछ लेता है, Skytrax World Airport Award. This is the twelfth time Changi Airport has been awarded this prestigious award. बारहवीं बार इसको लगातार ये अवार्ड मिल चुका है। The record number since the award was first given out in 1999। इस अवार्ड की शुरुआत 1999 में करी गई थी। In order to in addition to the world's best airport award, Singapore Changi Airport also garnered award for the, ये वर्ल्ड का बेस्ट एयरपोर्ट डाइनिंग भी है, ठीक है, खाने पीने के हिसाब से भी बेस्ट एयरपोर्ट है, best airport for leisure amenities and best airport in Asia. ये सारी उपाधियाँ इसको दी गई हैं चंगी एयरपोर्ट को, खाने में, लीजर में, एशिया में नंबर वन है <coughs> और वर्ल्ड का तो बेस्ट एयरपोर्ट है ही। Uttarakhand government will set up sports university. Important, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तराखंड गवर्नमेंट रिसेंटली किस जगह पर स्पोर्ट यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश कर रही है, किस सिटी में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश कर रही है? आपके ऑप्शंस हैं Haldwani, Nainital, Roorkee, Dehradun. The correct answer is Haldwani. The correct answer is Haldwani. Haldwani में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी लेकर आ रही है, ठीक है। Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami has announced the government sports university in the Kumaon region. Haldwani का जो कुमाऊं रीजन है वहां पर एक स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी सेटअप करी जाएगी। The international stadium of Haldwani will be upgraded into sports university. Haldwani का जो इंटरनेशनल स्टेडियम है उसी को मॉडिफाई करके स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट किया जाएगा। Next question, the government has identified 1275 railway stations. 1275 railway station नामांकित किए गए हैं under the Amrit Bharat Station scheme for the development of railway stations in India. ये पूछ रहा है किस साल में अमृत भारत स्टेशन स्कीम को लॉन्च किया गया था, किस साल अमृत भारत स्टेशन स्कीम को लॉन्च किया गया था। तो इस क्वेश्चन के लिए आपके पास सिर्फ कॉमन सेंस होना चाहिए था। अगर कॉमन सेंस होगा तो आप इस क्वेश्चन को आंसर कर लेते, इसमें कुछ बड़ी बात नहीं थी। The correct answer is 2022, 2022।
अमृत भारत स्टेशन स्कीम को रिसेंटली लॉन्च किया गया है, किस लिए? ताकि रेलवे का विकास किया जा सके। जो रेलवे स्टेशन हैं प्रेजेंटली ये जो स्कीम है ये 1275 स्टेशंस को अपग्रेड करने की, मॉडर्नाइज करने की कोशिश कर रही है। Under this scheme 18 stations of Sonpur division and 20 stations of Samastipur division have been identified. Amrit Bharat station scheme was introduced by the Ministry of Railways in December 2022. दिसंबर 2022 में इसको लॉन्च किया गया था। Ram Sahai Prasad Yadav has been elected as the third vice president. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडिया के आसपास के देशों में भी जो कुछ घट रहा है वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। Ram Sahai Prasad Yadav has been elected as the third vice president of which country? किस देश के तीसरे उपराष्ट्रपति के रूप में इनको नियुक्त किया गया है? Ram Sahai Prasad Yadav. The correct answer is B, Nepal. The correct answer is B, Nepal. अगर आपके पास कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है उसको आप अपने पास रखिए। कमेंट सेक्शन में उस इंफॉर्मेशन को फ्लोट करने से आपको कोई भी इनाम या कोई भी उपाधि नहीं दी जाएगी, और कमेंट सेक्शन को बच्चों के लिए यूज़ होने दीजिए। अपने ज्ञान का फव्वारा वहाँ मत डालिए, ज्ञान का फव्वारा एग्जाम में दिखाइएगा, वहाँ से आपको बहुत फायदा मिलेगा। Ram Sahai Prasad Yadav has been elected, इनको इलेक्ट किया गया है तीसरे उपराष्ट्रपति, नेपाल के तीसरे उपराष्ट्रपति के रूप में। He is the leader of Janata Samajwad Party. Janata Samajwad Party है। इन्होंने Asta Lakshmi, Asta Lakshmi Shakya of CPN UML and Mamta Jha of Janmat Party, इन दोनों को हराकर ये उपराष्ट्रपति बने हैं, तीसरे उपराष्ट्रपति बने हैं नेपाल के। Which of the following city has received the Healthy City Award for smoking laws? धूम्रपान कानूनों के लिए किस शहर को स्वस्थ शहर का पुरस्कार प्राप्त हुआ है? The correct answer is Bengaluru. The correct answer is Bengaluru. The correct answer is Bengaluru. Bengaluru ने recently partnership for healthy cities award जो है इसमें इसको ये अवार्ड दिया गया है। एक कैश प्राइज भी है जो डेढ़ लाख डॉलर का है for effectively enforcing the smoke free laws at a summit held in London. London में ये समिट हेल्ड करी गई है। The focus effort from smoke free Bengaluru resulted in a reduction of, और इस वजह से बेंगलुरु में 18.2% 2017 में जो स्मोकिंग का रेट था वो 13.3% तक पहुंच गया 2021 में। तो बेंगलुरु को ये अवार्ड दिया गया है स्मोकिंग फ्री रीजन्स के लिए जो स्ट्रिक्ट लॉज बनाए गए हैं उसकी वजह से। The Atomic Mineral Directorate for Exploration and Research has found the presence of lithium reserve. Recently अभी लिथियम रिजर्व पाया गया है किस स्टेट में पाया गया है? The correct answer is Karnataka. इससे पहले एक जगह और एक बड़ा रिजर्व पाया गया था, वो था जम्मू एंड कश्मीर में। ठीक है, Karnataka is the correct answer. Karnataka में लिथियम का रिजर्व रिसेंटली फाइंड आउट किया गया है। प्रारंभिक जो अभी सर्वे हुए हैं atomic mineral directorate for exploration and research AMD के द्वारा, उसमें यह देखा गया है कि लिथियम के रिजर्व जो हैं वो मांड्या डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटका का, कर्नाटका का मांड्या डिस्ट्रिक्ट है जहां लिथियम के रिजर्व पाए गए। नाम याद रखिएगा, आपसे पूछ सकता है। और केंद्र सरकार ने आ, कोशिश स्टार्ट कर दी है कि किस तरीके से कॉमर्शियल एक्सप्लोरेशन हो सके लिथियम के रिजर्व का। In the Union Territory of Jammu and Kashmir, the AMD is the oldest unit of India's Department of Atomic Energy. और लिथियम हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जैसे जैसे हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ जा रहे हैं, जैसे जैसे हम मॉडर्न ट्रांसपोर्टेशन की तरफ जा रहे हैं, वैसे वैसे हमें हाई ग्रेड बैटरीज की ज़रूरत पड़ेगी और उसके लिए हमें लिथियम की रिक्वायरमेंट पड़ती है। मणिकांत, वो हम अलग से बात कर लेंगे, ठीक है, अलग से बात कर लेंगे, इसके ऊपर ऑलरेडी मैं सेशन भी ले चुका हूं। Which space agency has recently proposed the need for a lunar time lunar time zone? हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने चंद्र समय क्षेत्र की आवश्यकता का प्रस्ताव दिया है? करेक्ट आंसर इज, ठीक है मुकेश, मनी, आप लोग परेशान मत होइए। The correct the correct answer is answer is European Space Agency. जितने भी मून मिशन भेजे जाते हैं उनमें एक सिंक्रोनाइजेशन हो सके, इसलिए एक मून टाइम जोन की बात करी है पहली बार यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने। It has recently propose the need for a lunar time zone. European Space Agency ने कहा है कि हमें एक लूनर टाइम जोन की जरूरत है जिससे इंटरनेशनल कोऑर्डिनेशन हो सके और एक समन्वय हो सके जो भी मून मिशन किए जाते हैं। Moon time zone has been propose to establish a universal time keeping system that will simplify, इससे कम्युनिकेशन को सिंप्लीफाई कर पाएंगे हम और एक कोऑर्डिनेशन, एक समन्वय बैठ पाएगा जो भी अलग अलग लूनर मिशन भेजे जाते हैं उनके बीच में, जिससे कि हम एक इंटीग्रेटेड तरीके से उन लूनर मिशंस को हैंडल कर सकें। Which state is the key state partner of the International SME Convention in 2023? कौन सा राज्य अंतरराष्ट्रीय एसएमई कन्वेंशन 2023 का प्रमुख राज्य भागीदार है? What is the correct answer to this question? जल्दी से बताइए कमेंट सेक्शन में।
किस राज्य में इंटरनेशनल एसएमई कन्वेंशन 2023 रिसेंटली अभी, जिसमें वो राज्य स्टेट पार्टनर था? The correct answer is Madhya Pradesh. Madhya Pradesh इसमें स्टेट पार्टनर था। Madhya Pradesh was the state partner और उत्तर प्रदेश इसमें एसोसिएट स्टेट पार्टनर था। Uttar Pradesh associate state partner था और Madhya Pradesh is the key state partner. ठीक है, तो ये basically ministry of micro small and medium enterprises, external affairs minister and India's SME forum. SME मतलब small and medium enterprise, small and medium enterprise. ठीक है, छोटे और लघु उद्योगों के लिए हम ये शब्द यूज कर रहे हैं। Who has appointed as the chairman of Pension Fund Regulatory and Development Authority? किसको recently Pension Fund Regulatory and Development Authority के चेयरमैन के रूप में रिसेंटली नियुक्त किया गया है? The correct answer is Deepak Mohanty. A Deepak Mohanty is the correct answer. ये आ सकता है आपके एग्जाम में क्वेश्चन, ध्यान से पढ़िएगा। जो भी लोग कमेंट सेक्शन में स्पैमिंग फैला रहे हैं, मैं आपको बता दूं, आप लोग बच्चे नहीं हो, आपकी मर्जी है, आपको कोई रोक तो सकता नहीं है। जब आपके माता पिता आपको नहीं रोक सकते हैं तो मैं कौन होता हूँ? तो अगर आप एग्जाम को फोकस करके पढ़ना चाहते हैं तो सेशन में रहिए, अदरवाइज आप अपना ही टाइम वेस्ट कर रहे हैं। यहाँ आपको कोई, अगर आपको लग रहा है कि ये सब करके मैं बिल्कुल और मैं शाहरुख खान, सलमान खान और मैं पता नहीं क्या बन जाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। सिर्फ अपना ही टाइम वेस्ट करोगे और कुछ नहीं होगा। तो ईमानदारी से, मेहनत से अगर पढ़ना है, आपको लग रहा है आपके काम की चीज़ है, एग्जाम में फ़ायदा मिल सकता है, पढ़ो, नहीं मिल सकता है छोड़ दो, ठीक है। लेकिन बेकार की ये सब स्पैमिंग करने से कुछ नहीं होगा, अपना नुकसान करोगे। तो दीपक मोहंती इसका करेक्ट आंसर है। द गवर्नमेंट, अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ने दीपक मोहंती को as a chairman of pension fund regulatory and development authority के चेयरमैन के रूप में रिसेंटली इनको बनाया है। इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? सुप्रतिम बंदोपाध्याय को इन्होंने रिप्लेस किया है, जिनका जो टर्म था वो जनवरी में पूरा हो गया था। इससे पहले जो दीपक मोहंती जी हैं ये फॉर्मर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, फॉर्मर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। इनको recently pension fund regulatory and development authority का चेयरमैन बनाया गया है।
Who is the <clears throat> who is the first women officer to take charge of an independent field workshop in Ladakh near China border recently? किस महिला ऑफिसर को इंडिपेंडेंट फील्ड ऑफिसर का चार्ज दिया गया है जो चाइना से लगा, लगा हुआ जो बॉर्डर है लद्दाख में वहां पर? The correct answer is colonel Geeta Rana. Colonel Geeta Rana, इनको रिसेंटली चार्ज दिया गया है। ये पहली बार एक विमेन ऑफिसर हैं कर्नल गीता राणा, जो corps of electronics and mechanical engineers से आती हैं and she has taken charge of an independent field workshop. एक सेंसिटिव लोकेशन ईस्टर्न लद्दाख में इन्होंने रिसेंटली चार्ज लिया है। This makes her the first women, ये पहली महिला हैं जो आर्मी की एक यूनिट को चाइना बॉर्डर के पास लीड करेंगी। This appointment comes after the Indian Army decided in February and to assign women officers to command roles outside the medical stream. Medical stream से अलग कमांड रोल्स के लिए महिलाओं को लिए जाने का जो डिसीजन लिया गया उसके बाद ये पहली बार हुआ है कि गीता राणा कर्नल जो हैं उनको वो पहली वुमेन ऑफिसर हैं जिनको चाइना के से लगे हुए बॉर्डर में लद्दाख के पास पोस्टिंग दी गई है, चार्ज दिया गया है। Which state did the northeast state of Assam enter into an agreement to resolve its 50-year-old dispute? किस राज्य के साथ रिसेंटली आसाम का 50 वर्ष पुराना जो डिस्प्यूट है उसको खत्म कर दिया गया है? 50 year old dispute. The correct answer is Meghalaya. The correct answer is B, Meghalaya. Meghalaya के साथ 50 वर्ष पुराना जो इसका डिस्प्यूट है उसको खत्म कर दिया गया है कि एग्रीमेंट के through. The long standing land dispute, ये लैंड का एक विवाद है, लैंड डिस्प्यूट है जो 1972 में आ, सामने आया था जब मेघालय को आसाम से अलग करके एक अलग राज्य का दर्जा प्रदान किया गया था 1972 में। The border issue came about as a result of different readings of the demarcation of boundaries in the initial agreement for the new state's creation. Map में कुछ मतभेद होने की वजह से जो मैप पे बना था और जो एक्चुअल रियलिटी थी उसमें कुछ अंतर था। In a significant move, the Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma and his Meghalaya counterpart Conrad Sangma signed an agreement in the presence of Union Home Minister Amit Shah in New Delhi on Tuesday to end the 50-year-old border dispute between the two northeastern state. और इसी के साथ इन दोनों राज्यों के मुख्यमंत्री ने आपस में एक एग्रीमेंट किया और इन दोनों राज्यों आसाम और मेघालय के बीच में 50 वर्ष से ज़्यादा पुराना जो डिस्प्यूट था उसको ख़त्म कर दिया गया। ये डिस्प्यूट कब हुआ था? 1972 में, जब मेघालय को आसाम से अलग करके एक अलग राज्य बनाया गया था, तब ये डिस्प्यूट स्टार्ट हुआ था।
Which is the venue of Bharat Bhagya Vidhata festival? Bharat Bhagya Vidhata festival ये कल्चरल फेस्टिवल था, ये कल्चरल फेस्टिवल था। ये कहां पर ऑर्गेनाइज किया गया था? The correct answer is New Delhi, Delhi में इसका आयोजन किया गया था। गुड इवनिंग बेटा, welcome to the session. मैं कोशिश यही कर रहा हूं कि 90% मेरा जो कन्वर्सेशन है वो हिंदी में ही है। अब और इससे ज़्यादा क्या करूं, या तो बोलो इंग्लिश मिटा देता हूं, हिंदी हिंदी लेकर आता हूं। मतलब मेरा 99% कन्वर्सेशन हिंदी में है। अभी भी अगर आपको प्रॉब्लम है तो फिर कैसे चलेगा। 10 दिन का मेगा ये फेस्टिवल हुआ था जो लाल किले पर हुआ था, रेड फोर्ट पर हुआ था, और इसका जो टाइटल था वो था भारत भाग्य विधाता। ये नई दिल्ली में हुआ था। केंद्र की women and child development minister Smriti Irani ji ने इसको इनॉग्रेट किया था, इसका उद्घाटन किया था। इस फेस्टिवल का जो मेन एजेंडा था ये अमृत के महोत्सव का एक हिस्सा था। आज़ादी का जो अमृत का महोत्सव मनाया जा रहा है उसका एक हिस्सा था। और इसको किसने गवर्न किया? Ministry of culture, ministry of culture ने इसको गवर्न किया। ठीक है, next question, who became the first women speaker of Uttarakhand legislative assembly? Uttarakhand विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष रिसेंटली कौन बनी है? Who has become the first speaker, women speaker of Uttarakhand Legislative Assembly? The correct answer is B, Ritu Khanduri. Ritu Khanduri ji recently Uttarakhand legislative assembly की पहली महिला स्पीकर बनी है। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, रितु खंडूरी। ठीक है। In collaboration with state police, the Indian Army has organised Suraksha Kavach 2 exercise. किस राज्य के साथ रिसेंटली आर्मी ने सुरक्षा कवच 2 एक्सरसाइज रिसेंटली अभी लॉन्च किया है? सुरक्षा कवच 2। रितु खंडूरी है सही answer. The correct answer is Maharashtra. The correct answer is A, Maharashtra. Maharashtra के साथ रिसेंटली आर्मी ने कोलैबोरेट किया है सुरक्षा कवच 2 एक्सरसाइज के लिए। और ये किस डिस्ट्रिक्ट की पुलिस ने किया है? ये Maharashtra police at Lulla Nagar Pune, Lulla Nagar Pune.
According to the World Happiness Report 2023, 2023 की जो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट है उसके हिसाब से दुनिया की सबसे खुशहाल देश कौन है? कौन सा देश दुनिया का सबसे खुशहाल देश है? The correct answer is Finland. पिछले कई सालों से, चार पांच सालों से लगातार फिनलैंड ही विश्व का सबसे खुशहाल देश है। Finland was ranked the happiest country in the world five times, लगातार पांचवी बार इसको विश्व का सबसे खुशहाल देश घोषित किया गया है according to the World Happiness Report. अगर आप इंडिया की बात करें, इंडिया विश्व की one of the least happy country है। बहुत दुखी कंट्रियों में इंडिया का नाम आता है और 2023 में इसकी जो रैंक है वो है 126। 2023 में जो इंडिया की रैंक है वो 126 है, टोटल 136 देशों के सीक्वेंस में as per the happiness index. और इससे पहले 2022 में 136 रैंक थी। 2022 की अगर आप बात करें तो 136 रैंक थी, जब टोटल 146 देश थे, 146 देशों की गणना करी गई थी। और मजे की बात यह है कि भारत, नेपाल, चाइना, बांग्लादेश और श्रीलंका जैसे देशों से भी पीछे है। नेपाल, चाइना, बांग्लादेश और श्रीलंका जैसे देशों से भी पीछे है। ठीक है, ये याद रखिएगा, ये आपसे वो पूछ सकता है। 2023 की इंडिया की रैंकिंग वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में पूछ सकता है। 126 है, टोटल 136 देश हैं, याद रखिएगा। Who has been selected by the US Senate as the next US ambassador to India? अमेरिकी सीनेट ने भारत में अगले राजदूत के रूप में किसे चुना है? The correct answer is Eric Garcetti. Eric Garcetti, बड़ा इंटरेस्टिंग नाम है इनका और ये इंपॉर्टेंट है। एरिक गैरसेटी, एरिक गैरसेटी। कुछ चीजें याद करनी पड़ेंगी। रिजल्ट आने के बाद कोई नहीं पूछेगा रटा था, पढ़ा था, समझा था। रिजल्ट इंपॉर्टेंट है। लॉस एंजलिस के जो पूर्व मेयर हैं एरिक गैरसेटी, इनको अमेरिका ने नेक्स्ट यूएस एम्बेसडर बनाया है इंडिया का। ठीक है, यूनियन होम मिनिस्ट्री ने रिसेंटली 10% रिजर्वेशन अनाउंस किया है for ex Agniveer in which security force? किस सिक्योरिटी फोर्स में रिसेंटली जो सेवानिवृत्त अग्निवीर हैं उनके लिए 10% रिजर्वेशन की रिसेंटली बात कही गई है होम मिनिस्ट्री के द्वारा? The correct answer is CISF.
सीआईएसएफ में रिसेंटली बात करी गई है। इससे ठीक पहले अभी बीएसएफ में बात करी गई थी और अभी recently central industrial security force में 10% रिजर्वेशन की बात करी गई है। जो लोग एक्स अग्निवीर हैं, ठीक है, उनके लिए 10% रिजर्वेशन की बात करी गई है। Who has been enrolled in the Bar Council of the state as the first transgender lawyer in Kerala? Kerala में पहली बार किस ट्रांसजेंडर वकील के रूप में राज्य की बार काउंसिल में नामांकित किया गया है? किसको किया गया है? The correct answer is Padmalakshmi, B Padmalakshmi. Padmalakshmi ji पहली ट्रांसजेंडर जो है वो लॉयर है केरला की, जिनको बार काउंसिल में एनरोल किया गया है। शी इज, ठीक है, ये पहली ट्रांसजेंडर हैं जो राज्य में बार काउंसिल में एनरोल हुई है केरला में। किस इंडियन अमेरिकन को recently deputy CEO of US finance agency के लिए नामांकित किया गया है? किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिकी वित्त एजेंसी के उप सीईओ के रूप में रिसेंटली नामांकित किया गया है? What is the correct answer? Nisha Biswal, C Nisha Biswal. ये भारतीय मूल की हैं जो अमेरिका में हैं, भारतीय अमेरिकी हैं। इनको अमेरिकी वित्त एजेंसी के उप सीईओ के रूप में रिसेंटली नामित किया गया है। ठीक है, निशा देसाई बिस्वल ये वर्तमान में सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं for international strategy and global initiatives at the United States Chamber of Commerce. United States Chamber of Commerce में ये currently vice senior vice president हैं for international strategy and global initiative के लिए, और अभी इनको recently deputy chief executive officer घोषित किया गया है for development finance corporation of United Nations, sorry United States, sorry United States International Development Finance Corporation. Next question, निम्नलिखित में से किस इंस्टीट्यूट को इंडिया में फर्स्ट रैंक किया गया है और वर्ल्ड में 47, ग्लोबली 47 रैंक दिया गया है by a world university ranking survey, जो किसने कराया है? क्वेकरली सिंडम्स, क्वेकरली साइमंड्स। ठीक है, बड़ा अजीब सा नाम है इसका, क्वेकरली साइमंड्स। ये एक सर्वे है जो पूरे विश्व में यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग निकालती है। इसने भारत के किस इंस्टीट्यूट को इंडिया में पहली रैंक और वर्ल्ड में फोर्टी सेवेंथ रैंक जो है से सम्मानित किया है? The correct answer is IIT Bombay. ठीक है, IIT Bombay is the correct answer for this question. IIT Bombay को इंडिया में फर्स्ट रैंक दी गई है और वर्ल्ड में फोर्टी सेवेंथ रैंक दी गई है for global engineering and technology by Quacquarelli Symonds ranking के द्वारा। Which of the following company has introduced Bing Image Creator powered by OpenAI, DALL-E या DALL-E, D A L L E। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है ओपन एआई का एक रिसोर्स है और इसी को यूज़ करते हुए रिसेंटली माइक्रोसॉफ्ट ने एक सुविधा स्टार्ट करी है, एक फैसिलिटी स्टार्ट करी है, जिसमें क्या होता है कि अगर आप डिस्क्रिप्शन देंगे किसी इमेज का, आप डिस्क्रिप्शन मतलब टेक्स्ट टू इमेज, ये basically text to image, text to image, और जैसे चैट जीपीटी है ना, जनरेटिव ट्रांसफॉर्मर, उसी तरीके से उसी का आप एक एडवांस वर्जन समझ सकते हैं, जिसमें आप टेक्स्ट के थ्रू अगर आप एक्सप्लेन करेंगे तो ये आपको इमेज बनाकर दे देगा। तो ऐसा ही कुछ एक फैसिलिटी अभी रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है माइक्रोसॉफ्ट ने, जो ओपन एआई का डेल ई रिसोर्स यूज़ करता है। डेल ई बेसिकली एक ऐसा रिसोर्स है जो टेक्स्ट से इमेज में कन्वर्जन करता है। तो इसका सही आंसर है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट ने रिसेंटली एक नया फीचर स्टार्ट किया है जिसका नाम है Bing image creator, Bing image creator, ठीक है। और ये यूजर्स को अलाउ करता है कि वो सिंपली अपने वर्ड्स को यूज़ करके कमांड दे सकें और जिसको एक इमेज में ट्रांसफॉर्म करेगा ये फीचर। ये ओपन एआई का, ओपन एआई कंपनी है, उसके डेल ई मॉडल को यूज़ करता है, सिस्टम को यूज़ करता है। Which medal has been won by Nikhat Zareen and Lovlina Borgohain? World women boxing championship 2023 में निखत जरीन और लवलीना बोरगोहेन, आपको शायद याद होगा कल हमने क्वेश्चन किया था कि एनएमडीसी का ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है, तो वहां पर निखत जरीन का वहां पर उल्लेख आया था। तो इन दोनों ने ही गोल्ड गोल्ड मेडल जीता है, दोनों ने ही गोल्ड मेडल जीता है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। लवलीना बोरगोहेन ने रिसेंटली गोल्ड मेडल जीता है, किसको हराया है? कैटलिन पार्कर को। एसी चला देना जरा। कैटलिन पार्कर को, ऑस्ट्रेलिया की कैटलिन पार्कर को हराकर इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। 75 किलोग्राम की जो कैटेगरी है वर्ल्ड वुमेन बॉक्सिंग चैंपियनशिप में, ठीक है। इसके अलावा जो निखत जरीन है, ये world, she became the world champion by defeating, इन्होंने वियतनाम के न्गुयेन ग्यूयेन टोटेम क्यूएन टोटेम को 50 किलोग्राम की कैटेगरी में हराकर गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, बहरख्याल किसको हराया है ये तो आपसे इतना जाकर नहीं पूछेगा, दुश्मनी नहीं निकालेगा, बट इनका नाम आपको याद होना चाहिए, निखत जरीन और Lovlina Borgohain. Next question, who has become the fastest Indian in under 21 group to swim across the Palk Strait from Talai Mannar in Sri Lanka to Dhanushkodi in Tamil Nadu? Sri Lanka के तलाई मन्नार से तमिलनाडु के धनुषकोडी तक पाक स्ट्रेट को तैर कर पार करने वाले 21 वर्ष से कम उम्र के समूह में सबसे तेज भारतीय कौन बन गए हैं? इनका नाम है संपन्न रमेश। नाम से ही संपन्नता झलक रही है, नाम है संपन्न रमेश। संपन्न रमेश शेलार ये फिजिकल एजुकेशन के बैचलर हैं, bachelor of physical education, and इन्होंने एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। ये फास्टेस्ट इंडियन है 21 साल से कम उम्र में under the under 21 category to swim across the, इन्होंने पाक स्ट्रेट जो कि लगभग लगभग मान के चलिए 29 किलोमीटर की डिस्टेंस है, इसको साढ़े पाँच घंटे में तैर कर पार किया है, जिसका जो पिछला रिकॉर्ड था वो आठ घंटे छब्बीस मिनट का था, आठ घंटे छब्बीस मिनट का था। तो सही है, आप लोग घर में मीम वगैरह देखते रहते हैं, रील्स वगैरह देखते रहते हैं, लोग अपना रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड बना रहे हैं, तो आप भी कम से कम एग्ज़ाम निकालिए, कुछ तो करिए, है ना। घर पे बैठे बैठे साढ़े पाँच घंटे में उनतीस किलोमीटर तैर लिया ये बच्चा, इक्कीस उम्र से, इक्कीस से कम की उम्र में। Which of the following state government has recently approved 10% horizontal reservation in government jobs to the state worker? किस राज्य में, निम्नलिखित में से किस राज्य में हाल ही में राज्य कर्मियों को सरकारी नौकरियों में 10% क्षैतिज हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन दिया गया है? The correct answer is Uttarakhand. The correct answer is Uttarakhand. Uttarakhand सरकार ने रिसेंटली 10% हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन अप्रूव किया है फॉर स्टेटहुड कैंपेनर्स, जो लोग आंदोलनकारी, जो आंदोलनकारी रहे हैं campaigners in the state government positions under the direction of Chief Minister Pushkar Singh Dhami. The decision was made during a cabinet meeting in the Barar Barari Sain. Central government ने रिसेंटली अनाउंस किया है uh, कितने मेगा टेक्सटाइल पार्क सेटअप किए जाएंगे रिसेंटली। केंद्र सरकार ने हाल ही में भारत में कितने मेगा टेक्सटाइल पार्क स्थापित करने की बात कही है। मेगा टेक्सटाइल पार्क क्या होते हैं, इसको आप इस तरीके से समझिए कि मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाने के लिए, कारखाना लगाने के लिए सरकार क्या करती है, एक जगह आवंटित कर देती है जिससे प्रदूषण ना हो और एक क्लस्टर बन जाए और वहाँ से ही एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट और जितना भी प्रोडक्शन वगैरह है उसको स्ट्रीमलाइन किया जा सके, वहाँ से जो कुछ भी वेस्ट होगा उसको प्रॉपर तरीके से मैनेज किया जा सके। तो सरकार क्या करती है कि किसी भी अर्बन एरिया के जो आउटस्कर्ट्स होते हैं जहाँ पर पोल्यूशन की कम से कम इम्पैक्ट हो, वहाँ पर ऐसी इंडस्ट्रीज़ के लिए एक पार्क जैसा बना देते हैं। कहने को पार्क है, इसको आप क्लस्टर कह सकते हैं, एक समूह है जहाँ पर कई सारी कंपनियाँ अपना अपना टेक्सटाइल का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगा सकती हैं बेसिकली। तो ऐसे कितने मेगा टेक्सटाइल पार्क की घोषणा करी गई है? टोटल टोटल सात टेक्सटाइल पार्क की घोषणा करी गई है। और ये सात टेक्सटाइल पार्क कहाँ कहाँ हैं आपको नोट करना है तो कर लीजिए। तमिलनाडु में, तेलंगाना में, गुजरात में, कर्नाटक में, मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में एंड महाराष्ट्र में। टोटल सात मेगा टेक्सटाइल पार्क हैं। काफी बच्चों ने सही आंसर दिया। भारत और किस देश ने नई दिल्ली में जेफरी बावा जेफरी बावा प्रदर्शनी का उद्घाटन किया? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में वो पूछ सकता है। इसका सही आंसर है श्रीलंका। श्रीलंका के ये जो जेफरी बावा हैं ये बड़े फेमस हैं और ये इनके जो आर्किटेक्चरल वर्क है उन्हीं का एग्जीबिशन बेसिकली रिसेंटली किया गया है। इंडिया के external affair minister S Jaishankar ने रिसेंटली इनॉग्रेट किया है Geoffrey Bawa it is essential to be there. एक एग्जीबिशन को, एक प्रदर्शनी को अभी रिसेंटली उद्घाटन किया है। It is essential to be there Geoffrey Bawa, ये श्रीलंका के हैं, ठीक है। The exhibition is a joint collaboration between the National Gallery of Modern Art in New Delhi, New Delhi की National Gallery of Modern Art और हाई कमीशन ऑफ श्रीलंका के बीच में एक कोलैबोरेशन है जिसके थ्रू ये प्रदर्शनी, ये एग्जीबिशन लगाई गई है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। The second sustainable finance working group meeting for India's G twenty chairmanship began in which city? किस सिटी में इसकी शुरुआत हुई? The correct answer is Udaipur. The correct answer is Udaipur. Yes. Second G twenty sustainable finance working group meeting under the India's G twenty presidency is set to take place. ये उदयपुर राजस्थान में हो रही है और ये 21 से 23 मार्च के बीच में हुई है, ठीक है। नेक्स्ट, द टाइम मैगजीन, अभी रिसेंटली टाइम पत्रिका ने वर्ष 2023 के लिए विश्व के महानतम स्थानों को, द वर्ल्ड्स ग्रेटेस्ट प्लेसेस की लिस्ट बनाई है। उसमें इंडिया के कितने प्लेसेस को रखा गया है? तो बेसिकली दो जगह हैं इंडिया की जिनको टाइम मैगजीन के द्वारा वर्ल्ड की 50 सबसे महान स्थानों की सूची में शामिल किया गया है। एक तो मयूरभंज है उड़ीसा का और दूसरा है लद्दाख। ये जो मयूरभंज है ये सिमलीपाल से जुड़ा हुआ है, सिमलीपाल उड़ीसा से जुड़ा हुआ है, ठीक है, और लद्दाख, ये दो जगह हैं जो टाइम मैगजीन के द्वारा विश्व के महानतम प्लेसेस की सूची में शामिल किया गया है। और ये एंडेंजर्ड टाइगर के लिए, हिस्टोरिक टेम्पल्स के लिए, एडवेंचर के लिए, क्यूजीन के लिए, इन बहुत सारी चीज़ों के लिए फेमस है ये जो मयूरभंज जगह है सिमलीपाल उड़ीसा का, और लद्दाख तो है ही। Christopher Martin Jenkins Spirit of Cricket Award 2022 किसने जीता है? Christopher Martin Jenkins Spirit of Cricket Award 2022 किसने जीता है? The correct answer is Aasif Sheikh. ये नेपाल के क्रिकेटर हैं आसिफ शेख, इन्होंने रिसेंटली जीता है। Nepalese batsman Aasif Sheikh was declared the winner of Christopher Martin Jenkins Spirit of Cricket Award 2022। Who has become the oldest tennis player to win an ATP Masters 1000 title recently? किसने अभी रिसेंटली ओल्डेस्ट टेनिस प्लेयर का खिताब जीता है जिसने ATP Master 1000 title recently जीता है? The correct answer is Rohan Bopanna. The correct answer is Rohan Bopanna. Rohan Bopanna is the oldest tennis player to win an ATP Master 1000 title recently. ठीक है, next question, who has been appointed to the Order of Australia for bolstering, bolstering मतलब किसी चीज को स्ट्रेंथन करना, स्ट्रॉन्ग करना, बायलेटरल टाइज, द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने के लिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया किसको चुना गया है? ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया किसको चुना गया है? The correct answer is B Ratan Tata. The correct answer is B Ratan Tata. ठीक है, the correct answer is B Ratan Tata. कल एक बच्चा कमेंट कर रहा था कि सर आप बीच में खड़े हो जाते हैं, क्वेश्चन छुप जाता है। मैंने वाकई में चार पाँच मिनट चेक किया अपना वीडियो, बट ऐसा नहीं है, मैं बहुत साइड में रहता हूँ भाई, पता नहीं अगर तुम देख रहे हो तो प्लीज़, uh, मैंने जानबूझ के ऐसा नहीं किया है। आई होप आप मेरी बात समझ रहे होंगे। The fourth edition of Asia Kho Kho Championship for men and women has begun in which state? पुरुषों और महिलाओं के लिए एशियाई खो खो चैंपियनशिप का चौथा संस्करण किस राज्य में शामिल किया गया? जिसको जिसको खो खो खेलना हो ये इस राज्य में जा सकता है। किस राज्य में शुरू किया गया है खो खो चैंपियनशिप? कितने लोगों ने खो खो खेला है बचपन में? जिसने नहीं खेला है वो अपने आसपास अपने दोस्तों से पता करेगा कि ये कौन सा खेल होता है। ठीक है, बड़ा ही अच्छा खेल होता है ये।
Kho kho championship ये आसाम में कंडक्ट किया गया है रिसेंटली, ठीक है, आसाम में किया गया है। और India is the winner, India सोचो विनर है इसका खो खो चैंपियनशिप का। India emerged as the winner of both men and women categories at the fourth Asian Kho Kho Championship. ये तमूलपुर, तमूलपुर एक जगह है in the Bodoland territorial region of north eastern Assam. North eastern Assam में एक जगह है तमूलपुर, वहां पर कंडक्ट किया गया है और इसमें दोनों ही में मेन और वुमेन में इंडिया जीता है, ठीक है। इंडिया की जो पुरुषों की टीम है उसने नेपाल को छः पॉइंट के मार्जिन से हराया है और जो इंडिया की जो महिलाओं की टीम है उसने भी नेपालीज अपोनेंट्स को 33 पॉइंट से हराया है, ठीक है। तो महिलाएं ज़्यादा अच्छा खो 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 खेलती हैं, इसका मतलब। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन फाइनली आ गया है कि पीडीएफ कहाँ से मिलेगा, तो पीडीएफ मिलेगा आपको मेरे टेलीग्राम चैनल से, जो आप सेशन के बाद ज्वाइन कर सकते हैं, आशुतोष सर pw के नाम से, यहाँ पर जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। According to the ministry of education, ministry of education के हिसाब से किस राज्य में जो लिटरेसी रेट है, साक्षरता दर है, वो सबसे कम है? तो I think अगर कॉमन सेंस और लॉजिक यूज करते हैं तो आप इस क्वेश्चन को आंसर कर सकते थे। The correct answer is Bihar. Ministry of education के हिसाब से बिहार में जो लिटरेसी रेट है वो 61.8% है, जो कि लोएस्ट है, सबसे कम है। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश में है 65.3%, राजस्थान में 66.1%, केरल में सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट है, दैट इज 94%, केरल में 94% लिटरेसी रेट है। और इसके बाद लक्षद्वीप में 91% है और मिजोरम में इक्यानवे दशमलव तीन तीन प्रतिशत है। चलो, in which state is Aralam wildlife sanctuary located, जहां पर 161 पक्षियों की जो स्पीशीज है उनको आइडेंटिफाई किया गया है। Aralam wildlife sanctuary, Aralam wildlife sanctuary, ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। एक तो वैसे भी इम्पोर्टेंट है, बट इन्वायरमेंट से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाती हैं। तो इसका सही आंसर है C Kerala. C Kerala is the correct answer for this. ये सेंचुरी कहाँ पर है? केरला में है। यहाँ पर 161 पक्षियों की जो जातियां हैं, प्रजातियां हैं, उनके बारे में अभी पता चला है, ठीक है। और एनुअल वर्ल्ड सेंसस जो कंडक्ट किया गया अरलाम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, उसमें ये 161 प्रजातियों के बारे में जानकारी मिली है। और कोट्टियूर एक और सेंचुरी है, कोट्टियूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये अरलाम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का ही एक डिवीजन है और ये भी केरला में है। तो इसको भी आप नाम याद रखिएगा, कहीं से भी पूछ सकता है, अरलाम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या Kottiyoor wildlife sanctuary in the Aralam wildlife division. ठीक है, इसमें से एक आ, फिश ईगल करके फिश ईगल करके एक पक्षी है जिसको पहली बार इस सेंचुरी में देखा गया है, पहली बार। बस खत्म ही होने वाला है प्रिंस, परेशान मत हो, इतना घबराने की जरूरत नहीं है। Where has Asia's largest food fair 2023 has been organised? Asia का सबसे बड़ा खाद्य मेला रिसेंटली कहाँ आयोजित किया गया है? फूड मेला सबसे बड़ा एशिया का, ये कहाँ पर आयोजित किया गया है? The correct answer is C, Delhi. Delhi में सबसे बड़ा खाद्य मेला आयोजित किया गया था। इसका जो टाइटल था वो था Aahar, the international food and hospitality fair. Aahar, the international food and hospitality fair, इसको ऑर्गेनाइज किया गया था। ये एक बी टू बी इवेंट था, बिजनेस टू बिजनेस इवेंट था, जिसको Indian trade promotion organisation ITPO ने सपोर्ट किया था, the premier trade promotion body of the government of India. ये सैंतीसवां एडिशन था, थर्टी सेवेंथ एडिशन था इस इवेंट का, जो 14 से 18 मार्च 2023 के बीच में हुआ था, प्रगति मैदान में हुआ था। And Aahar is one of Asia's best known brands in food and hospitality shows. Aahar is one of Asia's best food and hospitality show, तो इसने इसका आयोजन किया था। Asia's largest tulip garden has been open to the public in which union territory? Asia का सबसे बड़ा जो ट्यूलिप का गार्डन है वो किस केंद्र प्रशासित केंद्र शासित राज्य में जनता के लिए खोला गया है? ट्यूलिप गार्डन, एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन ये ओपन किया गया है जम्मू एंड कश्मीर में, जिससे टूरिज्म को बढ़ावा मिले। जम्मू एंड कश्मीर में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन ओपन किया गया है। Tulip garden is a popular tourist destination of Jammu and Kashmir, जो कई सारे यात्रियों को अट्रैक्ट करता है all over the world. And there are 16 million tulip followers, लगभग सोलह एक सौ साठ लाख ट्यूलिप फॉलोअर्स हैं, आप इमेजिन कर सकते हैं।
भारत ने किस देश के साथ पहली मैत्री पाइपलाइन का उद्घाटन किया है? India has inaugurated the first friendship pipeline with which country? किस देश के साथ पहली मैत्री पाइपलाइन इंडिया ने अभी स्टार्ट करी है? The correct answer is Bangladesh. इसको शायद हम पहले कर चुके हैं। The correct answer is Bangladesh. ठीक है, the correct answer is Bangladesh. Prime minister Shri Narendra Modi और इनके जो बांग्लादेश काउंटर पार्ट हैं शेख हसीना, इन्होंने मिलकर इंडिया बांग्लादेश फ्रेंडशिप पाइपलाइन को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू उसका उद्घाटन किया। ये पहली ऐसी पाइपलाइन है जो रिफाइंड डीजल को सप्लाई करेगी। रिफाइंड डीजल को सप्लाई करने वाली ऐसी पहली पाइपलाइन है Bangladesh to India, to Bangladesh from India. और इस प्रोजेक्ट को ग्रांट असिस्टेंस के द्वारा बनाया जा रहा है और इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है वो अपना पैसा खर्च कर रही है। तो एक तरीके से भारत की तरीके भारत की तरफ से एक योगदान है बांग्लादेश के लोगों के लिए। भारत की पहली स्वदेशी semi high speed Vande Bharat express train चलाने वाली पहली महिला कौन है? Who has become the first women to run India's first indigenous semi high speed Vande Bharat train? Vande Bharat train जो सेमी हाई स्पीड इंडिया की पहली ट्रेन है उसको चलाने वाली कौन महिला है? The correct answer is Surekha Yadav. Surekha Yadav is the correct answer. Asia की पहली विमेन लोको पायलट है सुरेखा यादव। तो एक तो महिला ऊपर से पहला, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। The first women to run India's first indigenous semi high speed Vande Bharat express train. ठीक है, इन्होंने ट्रेन को सोलापुर स्टेशन से चलाया, कहां तक? मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल तक। सोलापुर स्टेशन से छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल तक चलाया था। रिसेंटली हाल ही में किस राज्य सरकार ने केंद्र से राज्य सरकार में पोस्ता खेती की अनुमति देने का आग्रह किया है? Recently which state government has urged the centre to allow poppy cultivation in the state? Poppy cultivation in the state. काफी बच्चों ने सही आंसर दिया। The correct answer is B, West Bengal. The correct answer is B, West Bengal. The correct answer is B, West Bengal. Bengal की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी जी ने सेंटर से रिक्वेस्ट किया है कि पॉपी कल्टीवेशन, जिसको पोस्ता भी बोलते हैं, के लिए स्टेट को अलाउ किया जाए, insisting that delicacies prepared with the seeds are integral to the Bengali cuisines. जो बंगाल में जो लोकल खाना बनाया जाता है उसमें इसके बीज डाले जाते हैं, वो ज़रूरी है।
Delicacies prepared with poppy seeds are integral to Bengali cuisine and poppy seeds are costly as it is cultivated only in few state. और ये बहुत महंगे होते हैं क्योंकि कुछ ही राज्य हैं जहां पर इसका उत्पादन किया जाता है। तो ममता बनर्जी जी ने रिक्वेस्ट किया है केंद्र सरकार से कि भाई हमको उगाने की अनुमति दी जाए। Which state government has launched a new health program for women named Arogya Mahila on the occasion of International Women's Day? किस राज्य सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर महिलाओं के लिए आरोग्य महिला नाम से एक नया स्वास्थ्य कार्यक्रम शुरू किया है? The correct answer is Telangana. The correct answer is Telangana. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, आरोग्य महिला। सुनने में ऐसा लगेगा कि जैसे नॉर्थ इंडिया का किसी स्टेट का कोई स्टेट इसका आंसर होगा, बट इसका सही आंसर है तेलंगाना, तो ध्यान रखिएगा। Minister of State for External Affairs Doctor Rajkumar Ranjan Singh ने रिसेंटली 19वीं बिम्स्टेक मिनिस्टीरियल मीटिंग में अभी पार्ट लिया था virtually from Bangkok. Which of the following country is not a part of BIMSTEC? कौन सा देश जो है वो बिम्स्टेक का पार्ट नहीं है? The correct answer is Thailand. The correct answer is Thailand. Bhutan, Bangladesh, Nepal ये सब इसके मेंबर हैं। India's agricultural export grow by how much percentage during the April to January of the current financial year to worth US dollars 43.37 billion? चालू वित्त वर्ष के अप्रैल से जनवरी के दौरान भारत का जो कृषि निर्यात है वो कितने प्रतिशत बढ़कर 43.37 बिलियन डॉलर हो गया है? The correct answer is 6.04%. 6.04%. International organisation में जी ट्वेंटी है, बिम्स्टेक है, एससीओ है और वासेनार अरेंजमेंट है। इनसे क्वेश्चन इस बार आने की संभावना है, मैं पहले भी कई बार बता चुका हूं, आप इसको देख लीजिएगा। According to the data from the Center for Monitoring Indian Economy, India's unemployment rate increased to how much percentage in March 2023? मार्च 2023 में Centre for Monitoring Indian Economy के हिसाब से इंडिया में जो बेरोजगारी दर है वो कहाँ पहुंच गई है? द करेक्ट आंसर इज साढ़े सात percent, seven point five percent. The correct answer is seven point five percent. विकास पूछ रहा है घर पर स्टूडियो शिफ्ट करा लिए क्या? नहीं भैया, ऑफिस से आकर ले रहे हैं क्लास, डेडिकेशन, चुपचाप पढ़ाई करो। चलिए पचासवां question, Finland has become the thirty first member of the North Atlantic Treaty Organization. What is the capital of Finland? Finland की कैपिटल क्या है? रिसेंटली नाटो का ये इक्यावनवा सॉरी इकतीसवां मेंबर बना है, इसकी कैपिटल क्या है?
B Helsinki is the capital of Finland. NATO के बारे में कभी बाद में हम डिटेल में बात कर लेंगे, है ना, फिर कभी समय होगा। Jens Stoltenberg, the Secretary General of North Atlantic Treaty Organization, has announced that, इन्होंने अनाउंस किया कि Finland has become the 31st member of the alliance. Finland shares a long border of over 1340 kilometers with Russia. Russia के साथ लगभग लगभग 1340 किलोमीटर का बॉर्डर है and its decision to join NATO was prompted by security concerns. तो ये बात शुरू होती है द्वितीय विश्व युद्ध के आस बाद से, लगभग आप इसको समझ सकते हैं। तो वहाँ से ये कहानी है, इसको हम फिर कभी डिटेल में पढ़ेंगे अभी, बहरख्याल। तो आज की क्लास यहीं तक रखते हैं। आपको इस क्लास का पीडीएफ मेरे पर्सनल टेलीग्राम चैनल जो फिजिक्स वाला पे है वहाँ पर मिल जाएगा। आशुतोष सर pw के नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। इसके अलावा कोई भी और दिक्कत, समस्या, परेशानी, do not feel hesitated to reach out to me. I will be more than happy to help you in any respect as far as technical and non-technical requirements are there. So till then, goodbye, take care, all the best from my side, and मिलते हैं कल रात 10 बजे एक बार फिर, और हम बात करेंगे most expected questions for current affairs की। Thank you so much, अपना ध्यान रखिए, good night, bye bye, take care, all the best, all the best, thank you everybody.